सेईस तारिक दो मास की अव्यक्त बाब दादा की मुर्ली है और मुर्ली का विशे है पुराना संसार और पुराना संसकार भुलाने का उपाए पुराना संसार और पुराने संसकार भुलाने का उपाए उपाय बाबा ने बताया हुआ है, क्या बताया होगा? उपाय नशा, निश्चे और निश्चे का फल नशा तो आज पूरा नशे के उपर मोली है, बाबा ने चार प्रकार के नशे बताया है जानते हैं सभी परन्तु बाबा केते हैं, प्रेक्टिकल जीवन में लाना है जीवन में लाएंगे तो संसकार का परिवर्तन होगा बाब दादा सभी निश्चे बुद्धी बच्चे के निश्चे का प्रत्यक्ष जीवन का स्वरूप देख रहे हैं निश्चे बुद्धी की विशेषताएं सभी ने सुनी, लास्ट मुर्ली में है न, निश्चे बुद्धी की विशेषताएं थी सबने स्टड़ी किया था गर जाके पंदरा थी लास्ट में समराइस कराना में बूल गई थी पर पंदरा थी मैंने अंडरलाइन किया था सभी मुल्ली के अंदर ऐसा विशेष्टाओं संपन्न निश्य बुद्धी विजयी रतन इस ब्राह्मन जिवन वा पुर्षोतम संगम्युगी जिवन में सदा निश्य का प्रमाण वो नश्य में होगा निश्य का प्रमाण है नशा रुहानी नशा निश्य का दरपण स्वरूप है रुहानी नशा आत्मिक नशा निश्य सिर्फ बुद्धी में स्मृती तक नहीं लेकिन हर कदम में, रुहानी नशे के रूप में, कर्म द्वारा प्रत्यक्ष स्वरूप में, स्वयम को भी अनुभव होता और औरों को भी अनुभव होता, क्योंकि ये ज्ञानी और योगी जीवन है सिर्फ सुनने सुनाने तक नहीं, जीवन बनाने का है जीवन में समृति अर्थात संकलप, बोल, कर्म और संबंध सब आजाता है संकल्प, बोल, कर्म और संबंध अर्थात व्यवहार निश्य बुद्धी अर्थात नशे का जीवन ऐसे रुहानी नशे वाली आत्मा का हर संकल्प सदा नशे से संपन्न होगा नशा अर्थात वातवरन बना हुआ होता है वैब्रेशन्स बने हुए होते है तो बाबा कहते हैं कि उनका हर संकल्प वैब्रेशन के साथ होगा संकल्प, बोल और कर्म तीनों से निश्य का नशा अनुभव होगा बाबा फिर कहते हैं जैसा नशा वैसे खुशी की जलक जहरे से चलन से प्रत्यक्ष होंगी निश्य का प्रमाण नशा और नश्य का प्रमाण खुशी वो खुद को तो मैसुस होगी पर सामने वाले को भी होगी कि क्या है आज आज आप बहुत खुश नजर आ रहे हैं वो कितना भी छिपाने की कोशिश करेंगे तो भी सामने वाले को पता चल जाए क्यूंक आज क्या है आप बहुत खुश नजर आ रहे हैं निश्य का प्रमाण नशा और नश्य का प्रमाण है खुशी नश्य कितने प्रकार के हैं इसका विस्ताथ बहुत बड़ा है लेकिन सार रूप में एक नश्य है और शरीरी आत्मिक स्वरूप का पहली बात नश्य की बाबा ने बताई अशरीरी पन का आत्मिक स्वरूप का अशरीरी आत्मिक स्वरूप का थोड़ा आवास बड़ाना जरा सा इसका विस्ताथ जानते हो आत्मा तो सभी है लेकिन रुहानी नश्य तब अनुभव होता है जब ये स्मृती में रखते हैं कि मैं कौन सी आत्मा हूं एक तो आत्मा का नश्य होगा तो भी तो भी क्या मैसूस होगा बाबा ने का आत्मा के नश्य का विस्तार विस्तार सोचो आत्मा के नश्य में क्या होगा तो बाबा के तो इसका और विस्तार आपस में निकालना वा स्वयम मनन करना ये study के लिए subject, homework, क्या? आत्मिक नशे का विस्तार एक ही बात अगर कहें तो आत्मिक नशे में क्या है? आत्मा की विशेष्टा क्या है? आत्मा की मूल विशेष्टा क्या है? क्या? और अविनाशी, मूल बात क्या है कि आत्मा अविनाशी है और अविनाशी है तो उसका नशा क्या होगा? जैसे ही आत्मिक नशा होगा, वो तुरंट निर्भय हो जाएगा, निर्भय आत्मा का विनाश नहीं हो सकता, अर्थात मेरा विनाश होई नहीं सकता है मुझे कोई नहीं मार सकता है मैं नहीं मर सकती हूँ ये नशा जब ये नशा हो गए मुझे तो कोई कुछ भी नहीं कर सकता है तो मतलब नहीं कर सकता है नहीं कर सकता है ये संकल्प जब नशे के रूप में होगा तो उसके इतने जवर्दस vibration फैलते हैं, जो सामने वाला भी समझ जाएगा, कि इनको कोई कुछ नहीं कर सकता, हम भी नहीं कुछ कर सकते हैं, कितने भी हथियार उसके हाथ में होंगे, बोले, तुम क्या कर सकते हो मुझे, मुझे तो कोई मार ही नहीं सकता है, है ना, तो उसी प्रकार, दूसरा, दूसरा नशे का विशेश रूप है, संगम योग का अलवकिक जीवन, दूसरा नशा है संगम योग का अलवकिक जीवन, इस जीवन में कौँसी जीवन है, इस Kazakh भी विस्तार सोचो, तो एक है आत्मीक स्वरूप का नशा, और दूसरा है अलोगकिक जीवन का नशा विस्तार हमें सोचना है हुमवर्क है ना तीसरा है फरिष्टेपन का नशा संगम योगी भ्रह्मन जीवन का नशा और फिर तीसरा है फरिष्टेपन का नशा फरिष्टा किसको कहा जाता है इसका भी विस्तार करो और चोथा है भविश्य का नशा, हम क्या बनने वाले हैं, उस समय हमारा क्या प्रभाव होगा, है ना, उस समय हमारा पावर क्या होगा, है ना, हमारी ताकत क्या होंगी, हमारी शक्ती क्या होंगी, हमारा प्रभाव क्या होगा हमारा स्वभाव क्या होगा यह सब बाबा कहते क्या करो सोचो, चिंतन करो यह होमवर्ख है इसका भी विस्तार करो और चोथा है भविश्य का नशा इन चार ही प्रकार के अलवकिक नशे में से कोई भी नशा जीवन में होगा कोई भी होगा तो स्वता ही खुशी में नाचते रहेंगे बाबा कहते हैं निश्य भी है लेकिन खुशी नहीं है तो इसका कारण क्या है नशा नहीं है बाबा कहते हैं निश्य है परन्तु वो इतना शक्तिशाली नहीं है, इतना कॉंसंट्रेटेड नहीं है, जो उसका नशा अनुभव हो, नशा सहेज ही पुराना संसार और पुराना संसकार भुला देता है, इस पुर्शार्थी जीवन में विशेश, विग्न रूप ये दो बाते हैं, चाहे पुराना संसार वा पुराना संसकार, पुराने संसकार कौंसे? सहार रूप में देह भान के संसकार, पुराना संसकार अर्था देह के संबंदी और देह के पदार्थ, बाबा कहते हैं, चाहे पुराना संसार वा पुराना संसकार, संसार में देह के संबंद और देह के पदार्थ, दोनों आ जाता है, साथ साथ संसार से भी पुराने संसकार ज़्यादा विग नरुप बनते हैं अपने संसकार, संसकार तो अपने होते हैं न संसार बूल जाते हैं लेकिन संसकार नहीं बूलते हैं, वो तो अंदर में हैं संसकार जहां जाएंगे वहां साथ में जाएगा तो वो जल्दी से बूलने सकता तो संसकार परिवर्तन करने का साधन है इन चारो ही नशे में से कोई भी एक नशा साकार स्वरूप में हो बाबा तो केते कोई भी एक नशा हो सिर्फ संकल स्वरूप में नहीं साकार स्वरूपे होने से कभी भी वीगन रूप नहीं बनेंगे अभी तक संस्कार परिवर्तन न होने का कारण ये है इन नशों को संकल्प रूप में अर्थात नौलेज के रूप में बुद्धी तक धारण किया है इसलिए कभी भी किसी का पुराना संस्कार इमर्ज होता है तब ये भाषा बोलते हैं क्या भाषा बोलते हैं? हम सब समझते हैं ज्यान तो है, नौलेज तो है तो क्या कहेंगे हम सब समझते हैं बदलना है ये भी जानते हैं लेकिन समझ तक नहीं, कर्म अर्था जीवन तक चाहिए, कोई उनको बूलेगा, तो बूलेगा, हाँ, पता है ना, पता है, परन्तु परिवर्तन नहीं होता है, परिवर्तन नहीं होता है, और नहीं होने का एक कारण यह है कि परिवर्तन करना नहीं चाहते हैं, जिसको दुसरे शब्दों में रिफाइंड शब्दों में लोग दुनिया वाले के ते comfort zone में अपने आपको रख दिया है यहां तक आ गया बस हम बाबा के बच्चे बन गए ब्रामन बन गए पवित्र तो है ही बाकी सबधाना एक खान पान की वगेरी की तो है ही बाकी थोड़ा बहुत संसकार के कारण कुछ आदते हैं जो मिटती नहीं है पर मिटती इसलिए नहीं है कि हम मिटाना नहीं चाहते हैं जहां तक पहुँचे हैं बहुत हो गया बस चलेगा अभी बहुत हो गया कोई कहेगा नए हम नहीं बदलेंगे ये नक्की कर लिया एक तो वैसे भी बदलना मुश्किल है मुझे बदलना ये सोचेंगे तो भी मुश्किल है और जब ये सोचते हैं कि मुझे नहीं बदलना है तो तो उसको भगवान भी नहीं बदल सकता और वो constant वीगनरूप बनता रहता है हमारी कमी की मुसिबत क्या है? हम अपने लिए तो वीगनरूप है, बनते हैं पर संगठन के लिए भी वीगनरूप बनते हैं हमारा कोई भी संसकार ऐसा होगा, पुराना तो संगठन के लिए भी हम क्या बनते हैं? वीगनरूप बन जाते हैं तो बाबा कहते हैं, समझ तक नहीं, कर्म अर्था जीवन तक चाहिए जीवन ध्वारा परिवर्तन अनुभव में आवे इसको कहा जाता है, साकार स्वरूप में आना, प्रेक्टिकल में आना चाहिए अभी बुद्धी तक, पॉइंट्स के रूप में, सोचने और वर्णन करने तक है ये भी जरूरी है कि समझ में आये कम से कम, बाबा क्या कहना चाहते हैं? और अच्छी बात है, बुद्धी में सोचना, डिसकस करना, आपस में वर्णन करना, सब कुछ अच्छा है पर फिर आगे कर्म तक भी जरूर आना चाहिए लेकिन हर कर्म में, संपर्क में परिवर्तन दिखाई दे इसको कहा जाता है, साकार रूप में अलवकिक नशा अभी हर एक नशे को जीवन में लाओ कोई भी आपके मस्तक की तरफ देखे तो मस्तक द्वारा रुहानी नशे की व्रत्ती अनुभव हो आत्मभाव अनुभव हो चाहे कोई वर्णन करे या न करे लेकिन व्रत्ती वायूमंडल और वाइब्रेशन फैलाती है आपकी व्रत्ती दुसरे को भी बाबा केते हैं आपकी व्रत्ती होंगी वो दुसरे को भी खुशी के वाइब्रेशन अनुभव करावे इसको कहा जाता है नशे में स्थीत होना आपको देख करके यह आपकी प्रिजन्स दुसरे को भी खुशी का अनुभव करावे ऐसे ही द्रस्टी से मुख की मुस्कान से मुख के बोल से रुहानी नशे का साका रुप अनुभव हो मुस्कान भी, स्माइल भी, मुस्कान भी कैसी हो रुहानी रुहानी होती है एक होती है जिस्वानी देवान के साथ और दुसरे होती है रुहानी, देवान से उपराम होते हुए मुस्कान खुशी, मुस्कान ऐसा नहीं कि वह आध्यात्मिक व्यक्ति है, रोहानी है, तो फिर वो मूँ चड़ा के गुमता फिरता होगा लोगों को ऐसा इंप्रेशन है, कि योगी माना एकदम सिरियस है ना, एक बार ऐसे हुआ था कि हमारी बैने ग्रूप, बैनों का ग्रूप कोई आता होगा मदुबन से वापस तो जब ग्रूप होता है, तो हसी, खुशी, सब कुछ होता है, है ना, तो बैने हसी, खुशी से कुछ खेल पाल करते हुए आ रहे थी, तो दो-चार लोग देख रहे थे फिर अंत में सुनाया कि अच्छा आप लोग तो सन्यासी जैसे हो, बुला हाँ सन्यासी है, तो फिर आप इतना हस्ते खुश क्यों होते हैं, तो क्यों नहीं होंगे भाई, है ना, खुश तो रहना है ना, बुला अच्छा, ऐसा भी होता है, कि आप सन्यासी भी हो, आध्या तो इसलिए बाबा कहते हैं कि तुमारा तुमारी स्थिती क्या है अगर तुमें नशा है तो तुम अवश्य खुशी में रहेंगे मूचड़ा के गुमना फिरना नहीं है समझा अगर मूचड़ा हुआ है तो इसका मतलब क्या हुआ अब देवान में हो आत्मभाव में नहीं हो तो बाबा कहते हैं ऐसे ही द्रस्टी से मुख की मुस्कान से मुख के बोल से रुहानी नशे का साकारूप अनुबव हो तब कहेंगे नशे में रहने वाले निश्य बुद्धी विजयी रतन नशे में रहने वाले निश्य बुद्धी विजयी रतन इसमें गुप्त रहने की बात नहीं है फिर बाबा के बच्चे तो बहुत उश्यारे आर्ग्यूमेंट करने में इसलिए बाबा के सामने भी आर्ग्यूमेंट करते हैं कहीं ऐसी भी चतुराई करते हैं कि हम तो गुप्त है फिर बाबा समझाते हैं कहावत है सूर्य को कभी कोई छिपा ने सकता कितने भी गहरे बादल हो फिर भी सूर्य अपना प्रकाश नहीं छोड़ता सूर्य हटता है मां बादल हटते है बादल आते भी है और हट भी जाते है लेकिन सूर्य तो अपने प्रकाश स्वरुप में ही स्थित होता है वो अपना प्रकाश नहीं छोड़ता है कि इतने बादल आ गए तो विचारा फिका पड़ गया ऐसा नहीं होता है सुर्य क्याजु बाजु अंधिरा चा गया ऐसा होता है कभी हो ही नहीं सकता है तो रुहानी नशे वाला भी रुहानी जलक से छीप नहीं सकता उसके रुहानी नशे की जलक प्रत्यक्ष रूप में अनुबव अवश्य होती है उनके वाइब्रेशन स्वत्त ही औरों को आकर्शित करते है रुहानी नशे में रहने वाले के वाइब्रेशन स्वयम के प्रती वा औरों के प्रती छत्रा छाया का कार्य करते हैं तो अभी क्या करना है साकार में आओ नौलेज के हिसाब से नौलेजफुल तो हो गए हो लेकिन नौलेज को साकार जिवन में लाने से नौलेजफुल के साथ साथ बाबा कहते हैं successful और blissful अनुभव करेंगे बाबा कहते हैं अच्छा फिर सुनाएंगे successful और blissful का स्वरुप क्या होता है दुसरी मोरली में सुनाया जाए आज तो रुहानी नशे की बात सुना रहे हैं सभी को नशा अनुभव हो इन चारो ही नशों में से एक नशे को बिन बिन रूप से यूज करो, कौन से चार नशे हैं, कौन से चार नशे सुनाएं, दूसरा, संगम यूगी ब्रामन का नशा, और तिसरा, और चौता, बविशय क्या? कौन से नशा बविशय का? क्या बनेंगे बविशय में प्रजा का नशा, दास दासी का नशा, तौन से नशा? कौन सा उंच बद भाई बोलने में भी आपको हिचकी चार्ट होती है तो बनेंगे कैसे बविश्य कौन सा नशा विश्व महाराजन भाई बोलो तो से कम से कम बने न बने छोड़ो बात क्योंकि अंत में किसने नहीं बोलो का बाबा कहेगा कि जिसने बोला वो बना चलो तो अब फाल तु नहीं बोला बोलने में क्या जाता था भाई बोला भी नहीं तो इसलिए लक्ष क्या रखना है हमें विश्व महाराजन तो फिर विश्व महाराजन का क्या नशा वो समझ में आएगा आप एक सेकंड विश्व माराजन बनके सोचिए आप बहुत बड़े राजगर्दीशी हासां पर बैठें और विश्व माराजन है सारा विश्व तुमारे कहने पर होगा यह बहुत इंपोर्टन बात है सारा विश्व आपके मतलब आप जो सोचेंगे वही होगा चाहे यहां नस्दीक या विश्व के कोई कोने में चाहे यहां या विश्व के कोई कोने में आपके अनुसार सब कुछ चलेगा यह प्रभाव की बात है यह नशे की बात है सोचे तो सही कि सब कुछ अपने अनुसार आपके अनुसार चलेगा तो वो सोचना है वविश्य का नशा तो चार नशे बताए एक रोहानी आत्मिक नशा जो हमें निर्भय बनाता है, निडर बनाता है कोई हमें कुछ भी कर नहीं सकता दूसरे बात संगम योगी ब्राम्मन का नशा हम उँच ते उँच है देवताओं से भी उँच है हम भगवान के साथी है मुझे याद आ रहा है एक बात जो बाबा ने परसु मुरली में कहा था कि मैं भीक माग रहा हूँ भगवान जिससे भीक मागता है इतने बड़े हैं हम तिसरा फरिश्टेपन का नशा फरिश्टा ऐसा है सदा सबके साथ है कोई कभी भी बुलाएं वो उनकी सेवा में हाजिर हो जाता है और चौथा भविश्यका नर्षा जो बता है बाबा ने बाबा कहते जितना इस नर्षे को जीवन में अनुबव करेंगे तो सदा सभी फिकर से फारिग बे फिकर बाद्षा बन जाएंगे सभी आपको बे फिकर बाद्षा के रूप में देखेंगे खाली बनेंगे इसा नहीं परन्तु सभी देखेंगे तो आप विस्तार निकालना वह प्रेक्टिकल में लाना जहां खुशी है वहां माया की कोई भी चाल चल नहीं सकती है बे फिकर बाद्षा की बाद्षा ही की अंदर माया आ नहीं सकती है न कोई बे फिकर बाद्षा है बहुत खुश में है और तब किसी ने आके बताया माया कैसे आती है किसी ने बताया कि तो माय ले फलना वक्तिय ऐसा ऐसा बोलता है, कोई बात नहीं, छोड़ो, आप चिंता मत करो, कोई बात नहीं, तो माय उसमें प्रवेश कर ही नहीं सकते, तुम नशे में हो, तुम खुश में हो, फिर दुनिया क्या भी कहे, उनको कोई पड़ी हुई होंगी, नहीं, तो कभी देह के संबंद के रूप में आती है, इसी को ही कहते हैं, कभी माया हाथी बन के आती है, कभी बिल्ली बन के आती है, कभी चुहा बन के आती है, तो कैसे आनी चाहिए, एक तो आनी ही नहीं चाहिए, अगर आती है, तो तीनों में से काउन सी डिफिकल्ट है, और काउन सा इजी है, हाथी जैसी है या चुहे जैसी है, हाथी जैसा, हाथी को एक बार आपने भगा दिया, विचारा जल्दी से वापस आएगा ने, बिल्ली उससे ज़्यादा चंचल है हाथी से यहां से बगाया है तो यहां से बगाया है तो यहां और चुहा खतरनाक है ना सबसे ज़्यादा चंचल है जाएगा इने जल्दी से जाएगा इतना फास्ट है कि बात मत पुछो तो बावा कहते हैं, कभी चुहा बनके आती, कभी चुहे को निकालते, कभी बिल्ली को निकालते, इसी बगाने के कार्यम में ही समय निकल जाता है इसलिए सदा रुहानी नशे में रहो, पहले स्वयम को प्रत्यक्ष करो, तब बाप की प्रत्यक्षता करेंगे क्योंकि आप द्वारा ही बाप प्रत्यक्ष होना है अच्छा, याद प्यार है सदा स्वयम द्वारा सर्व शक्तिमान बाप को प्रत्यक्ष करने वाले सदा अपने साकार जीवन के दर्पन से रुहानी नशे की विशेषता प्रत्यक्ष करने वाले सदा बेफिकर बाच्षा बनके माया को विदाय देने वाले माया को विदाय दे देना अर्थात अभी हमें अपने जीवन को ऐसा बनाना है कि कोई भी बात हमारे मन को डिस्टर्ब न करे कोई भी बात हमारे निश्चे को डगमग न करे कोई भी बात कुछ भी हो जाए पर हमने जो बात समझ ली है हमने जो बात अनुभव कर ली है है ना जो समझ ली है वो इतनी हमारे जिवन के लिए प्राप्ति की बात है कि हम अभी उससे बदल नहीं सकते हैं कोई कुछ भी कह ले सदा बेफिकर बाद्शा बन माया को विदाय देने वाले सदा नौलेज को स्वरूप में लाने वाले ऐसे निश्य बुद्धी नश्य में रहने वाले सदा खुशी में जूलने वाले ऐसी स्रेश्ट आत्माओं को, विशेश आत्माओं को बाब दादा का याद प्यार और नमस्ते बाबा किते हैं उची द्रस्टे से हमें देखते हैं अच्छा फिर सेवाधारी टीचर्स बेनों से बाबा ने बात किया सेवाधारी अर्थात अपनी शक्तियों द्वारा औरों को भी शक्तिशाली बनाने वाले सेवाधारी की वास्तविक विशेष्टा यही है निर्बल में बल भरने के निमित बनना यही सच्ची सेवा है ऐसी सेवा का पाठ मिलना भी हिरो पाठ तो हीरो पाठ दारी कितने नर्शे में रहते हैं न सेवा के पाठ से जितना अपने को नंबर आगे बढ़ाना चाहो बढ़ा सकती हो क्योंकि सेवा आगे बढ़ने का साधन है सेवा में बिजी रहने से स्वतही सब बातों से किनारा हो जाता है हर एक सेवास्थान स्टेज है, जिस स्टेज पर हर आत्मा अपना पार्ट बजा रही है ये कितना बड़ा विशाल नाटक है, इतने स्टेजी से और उसके अंदर हर आत्मा का पार्ट चल रहा है साधन तो बहुत है, लेकिन सदा साधनों में शक्ति होनी चाहिए अगर बिना शक्ति के साधन यूज करते हैं, तो जो सेवा की रिजल्ट निकलनी चाहिए, वो निकल नहीं सकती पुराने समय में जो वीर लोग होते थे, वो सदायव अपने शस्त्रों को देवताओं के आगे अरपन करके, उसमें शक्ति भर करके फिर यूज करते थे है न, आप देखेंगे, कि जब कोई जाता था युद्ध करने के लिए, तो उनकी जो तलवार होंगी, उसकी पुझा बुझा वगेरे करके, फिर जब वो जाते हैं, तो उसको भी विधिपुर्वक तिलक लगाते थे, और वो तलवार हाथ में देते थे तो बाबा कहते हैं, तो आप सभी भी कोई भी साधन यूज करते हो, तो उसे यूज करने के पहले, उसी विधिपुर्वक कार्य में लगाते हो अब भी जो भी साधन कार्य में लगाते हो, उससे थोड़े समय के लिए लोग आकर्शित होते हैं, सदाकाल के लिए प्रभावित नहीं होते हैं, क्योंकि इतनी शक्तिशाली आत्माएं, जो शक्ति द्वारा परिवर्तन करके दिखाएं, वो नमबर वार हैं सेवा तो सभी करते हो, सभी का नाम टीचर्स है, सेवा धारी हो या टीचर हो, लेकिन सेवा में अंतर क्या है, प्रोग्राम भी एक ही बनाते हो, प्लेन भी एक जैसा करते हो, रित रसम भी एक जैसी बनती है, फिर भी सफलता में अंतर पड़ जाता है, उसका काराण क्या है अब ये जो शिवानी बेन का प्रोग्राम था, तो प्रोग्राम के बाद, प्रोग्राम के बाद हम जब जा रहे थे, वो भी जा रहे थी, तो मिलने आई शिवानी बेन, कि हम आने ही वाले थी आपके सेंटर पर, मिलने के लिए, मैंने बोला ही था बेन को, पर राजबे ने ब काह बाला-शिनूर की होंगी कहता है अब नहीं आपके पहास ही बैठी थी जब आप बाला-शिनूर में आये थे आपने मुझे पहचाना नहीं तो शिवा ने बेन के थी मैं आई नहीं कभी बाला-शिनूर पर हम सभी एक जैसी ही दिखती है हम सभी टीचर्स है ब्रमा कुमारिया है और हमार एक जैसा ड्रेस एक जैसा घ्यान हम सभी एक जैसी ही दिखती है और कोई आई होंगी आपके पास तो सभी एक जैसी है पर सफलता में सफलता में अंतर है कारण क्या? शक्ति की कमी तो साधन में शक्ति बरो जैसे तल्वार में अगर जववर नहीं हो तो तल्वार तल्वार का काम नहीं देती ऐसे साधन है तल्वार लेकिन उसमें शक्ति का जववर चाहिए वो जितना अपने में भरते जाएंगे उतना सेवा में स्वत्त ही सफलता मिलती रहेगी तो शक्तिशाली सिवाधारी बनो सिवाधारी तो हो बाबा कहते पर तु क्या बनो शक्तिशाली सिवाधारी बनो सदा विधी द्वारा व्रद्धी को प्राप्त हो न ये भी कोई बड़ी बात नहीं है लेकिन शक्तिशाली आत्माएं व्रद्धी को प्राप्त हो इसका विशेश एटेंशन बाबा कहते हैं सेवा में भी क्या करो कॉलिटी निकालो कॉलिटी आत्माएं निकालो कॉंटिटी तो और भी ज्यादा आएगी परन्तु quality के उपर विशेश एटेंशन जो आने वाले भी पूरे निश्य बुद्धी हो है न, वो भी नशे वाले हो नंबर quality के पर मिलेगा quantity के पर नहीं एक quality वाला 100 quantity के बराबर है अच्छा फिर बाबा ने कुमारों से बात किया है कुमार क्या कमाल करते हो पूछा फिर क्या कहा होगा दमाल करने वाले तो नहीं हो न कुमार दोनों कर सकता है कमाल भी कर सकता है और दमाल भी कर सकता है क्योंकि शक्ती बहुत है न, टाकत बहुत है तन की भी और मन की भी और अभी आजकल तो धन की भी होती है कमाल करने के लिए शक्तिशाली बनो और बनाओ जो कमजोर है वो धमाल करते हैं और जो शक्तिशाली है वो कमाल करते हैं शक्तिशाली बनने के लिए सदा अपना मास्टर सर्वशक्तिमान का टाइटल स्मृति में रखो जहां शक्ति होंगी वहां माया से मुक्ति होंगी जितना स्वक के पर एटेंशन होगा उतना ही सेवा में भी एटेंशन जाएगा अगर स्वा के प्रती एटेंशन नहीं, तो सेवा में शक्ती नहीं बरती, इसलिए सदा अपने को सफलता स्वरूप बनाने के लिए शक्ति शाली अभ्यास के साधन बनाने चाहिए बावा केते हैं कोई ऐसे विशेश प्रोग्राम बनाओ, जिससे सदा प्रोग्रेस होती रहें, पहले स्वाउन नती के प्रोग्राम, तब सेवा सहज और सफल होंगी कुमार जीवन भाग्यवान जीवन है, क्योंकि कई बंधनों से बच गए हैं, नई तो ग्रहस्थी जीवन में तो कितने बंधन हैं, तो ऐसे भाग्यवान बनने वाली आत्मा हैं, कभी अपने भाग्य को भूल तो नहीं जाती हैं सदा अपने को स्रेष्ट भाग्यवान आत्मा समझ कर औरोक के भी भाग्य की रेखा खिचने वाले हो कितनी बड़ी जिमेदार दिया है जो निरबंदन होते हैं वो स्वतही उर्तिकला द्वारा आगे बढ़ते जाते इसलिए कुमार और कुमारी जीवन बाप दादा को सदा प्यारी लगती है ग्रहस्ती जीवन के बंधन वाली और कुमारी जीवन के बंधन मुक्त तो निरबंधन आत्मा बनके औरोको भी निरबंधन बनाओ कुमार अर्था सदा सेवा और याद का बैलेंस रखने वाले बैलेंस है तो सदा उड़ती कला है जो बैलेंस रखना चाहते हैं वो कभी भी किसी परिस्थिती में नीचे उपर नहीं हो सकते मुल बात ये है कैसी भी परिस्थिती आवे परन्तु निचे उपर नहीं होना है फिर अधर कुमारों से बाबा तो हरे की विशेशता कहते हैं न सभी अपने जीवन के प्रत्यक्ष प्रमान द्वारा सिवा करने वाले हो न ग्रहस्त जीवन बाबा के ज्यान का प्रत्यक्ष प्रमान है बहुत बड़ी चैलेंज है सभी सादू संतों के आगे सन्यासियों के आगे बड़ा चैलेंज है सबसे बड़े ते बड़ा प्रत्यक्ष प्रमान है आप सबकी जीवन का परिवर्तन सुनने वाले और सुनाने वाले तो बहुत देखे अभी सब देखना चाहते हैं सुनना नहीं चाहते हैं तो सदा जब भी कोई कर्म करते हो तो ये लक्ष रखो कि जो कर्म हम कर रहे हैं उसमें ऐसा परिवर्तन हो जो दूसरे देख करके परिवर्तन हो जाए क्योंकि ग्रहस्त में रहते हुए ये सब धारणाय करते हैं तो कोई कुछ आर्ग्यूमेंट नहीं कर सकता ने तो लोग कहेंगे कि तुम तो सन्यासी हो तुमको क्या पता दुन्यादारी क्या है ग्रहस्त जीवन क्या है आपको क्या पता पर ग्रहस्त को तो कोई बोल नहीं सकता क्या कि हम भी आपके जैसे ही है हमारा भी घर है, बार है, बाल है, बच्चे हैं सब जिम्मेदारी निभाते हैं तो भी हम कर रहे हैं तो भी सब कुछ कर रहे हैं तो उनको कोई कह नहीं सकता वो चैलेंज कर सकते हैं इससे स्वयम भी संतुष्ट और खुश रहेंगे और दुसरों का भी कल्यान करेंगे तो हर कर्म, बड़ी इंपोर्टन बात बताई, हर कर्म सेवा अर्थ करो सेवा समझ के करो, है न, ओफिस में जाते हो तो भी, घर में रहते हो तो भी कोई घर में रहे हैं, बच्चों की सेवा कर रहे हैं, तो भी क्या समझना है क्या समझना है, घर में रहते कैसे सेवा कहेंगे, क्या समझना है घर में भी जो परिवार है वो किसका है बाबा का परिवार अभी हम बाबा के परिवार की सेवा में उपस्तित है और बाबा का परिवार है तो कैसे सेवा करेंगे प्यार से बाबा के बच्चे है न तो प्यार से सेवा करेंगे कितने भी तुफानी है, क्या भी है, तो भी आप उनको हाथ नहीं लगा सकते क्योंकि बाबा का परिवार है है ना, बाबा का बच्चा है और आप ने कुछ कर दिया तो मुश्किल हो जाएगी वो भी सेवा है, गर भी सेंटर है गर्भी सेंटर है, परिवार बाबा का परिवार है गरहस्त में रहते हुए और जो ओफिस में काम करते हैं वो भी पर इतना मन से इतना ओनेस्ट होना पड़ेगा कि हम जो सेवा करते हैं वो भी बाबा के बच्चों की पालना के लिए और बाबा की सेवा के लिए प्रमानिकता से बच्चों की पालना भी करनी है और बाकी जो है उससे बाबा की अलोकिक सेवा भी करनी है तो उसके लिए एकदम निर्मान चीत बन करके वहां भी सेवा में जाना है जुटी पर जाना है बस बाबा के लिए सब कुछ बाबा के लिए है, सब कुछ बाबा के लिए है, तो फिर हमारा क्या है? हमारा कुछ भी नहीं है, हम ही बाबा के हो गए, तो फिर हमारा जो कुछ है वो किसका है? उसका है, अथवा, उसका जो कुछ है वो, दोनों बात है, दोनों बात है, तो हर कर्म सेवा आर्थ कर अगर ये स्मृति रहेगी कि मेरा हर कर्म सेवा आर्थ है, तो स्वत्त ही स्रेष्ट कर्म करेंगे, याद रखो, स्वव परिवर्तन से औरों का परिवर्तन करना है, ये सेवा सहज भी है और स्रेष्ट भी है, बावा केते हैं मुख का भाषण और जीवन का भाषण इसको कहते हैं सेवाधारी सदा अपनी द्रस्टी द्वारा औरों की द्रस्टी बदलने के सेवाधारी जितनी द्रस्टी शक्तिशाली होंगी उतना अनेकों का परिवर्तन कर सकेंगे द्रस्टी अर्थात अभी गम हमारी देखने द्रस्टी मतलब यह स्थूल द्रस्टी की बात नहीं है परन्तों किस तरीके से देखते हैं किसी के जीवन की और वो बहुत इंपोर्टन्ट है सबकी और कल्यान की भावना से देखना है यह कैसा है? ऐसा नहीं सभी ड्रामा में नोध है और सकारात्मग भाव यह रखना है कि सब परिवर्थन होने के लिए हैं आज नहीं तो कल है ना सब परिवर्थन अवर्ष्य होंगे सदा द्रस्टी और स्रेष्ट कर्म द्वारा औरों की सेवा करने के निमित बनो कभी यह नहीं सोचना है किसी के लिए कि यह तो कभी ज्यान में आई ही नहीं सकते हैं इसका तो परिवर्थन कभी हो ही नहीं सकता है, नहीं कैसा भी व्यक्ति होगा उसका परिवर्थन हो सकता है, हम आश्यरे कि हमने कभी सोचा ही नहीं था, कि ये व्यक्ति को इतना परिवर्तन हो सकता है, इतना आगे जा सकता है, तो कोई भी व्यक्ति कभी भी कितना भी आगे जा सकता है, आच्छा, दुसरी बात, क्या थे और क्या बन गए, ये सदा स्मृति में रखते हो, इस स्मृति में रहने से क अभी भी पुराने संसकार इमर्ज नहीं हो सकते हैं। साथ-साथ भविश्य में भी क्या बनने वाले हैं, ये भी याद रखो। तो वर्तमान और भविश्य स्रेष्ट होने के करण खुशी रहेगी और खुशी में रहने से सदा आगे बढ़ते रहेगे। वर्तमान और भविश्य की दुनिया स्रेष्ट है, तो स्रेष्ट के आगे जो दुख दै दुनिया है, वो याद नहीं आएगी। उसको जगा ही नहीं मिलेगी। सदा आपने इस बेहत के परिवार को देख के खुश होते रहो। कभी स्वप्न में भी सोचा होगा कि ऐसा भाग्यवान परिवार मिलेगा। लेकिन अभी साकार में देख रहे हो, अनुभाव कर रहे हो। ऐसा परिवार, जो एक मत परिवार हो, इतना बड़ा परिवार हो, यह सारे कल्प में अभी ही है। सत्यूग में भी छोटा परिवार होगा सत्यूग में भी छोटा परिवार होगा तो बाब, दादा और परिवार को देख के खुशी होती है न यह परिवार प्यारा लगता है पूछते हैं फिर, क्या कहेंगे गर गरस्त में रहने वालों के साथ बाबा बात कर रहे हैं और फिर पूछ रहे हैं वो परिवार प्यारा लगता है कि ये परिवार प्यारा लगता है क्या कहेंगे वो परिवार प्यारा लगता है कि ये परिवार प्यारा लगता है क्या कहेंगे बताओ वो भी प्यारा ये भी प्यारा भाई अभी तो क्या हो गया वो परिवार भी प्यारा हो गया ना बाबा ने प्यारा बना दिया ने लगकी को भी तो वो भी प्यारा ये भी प्यारा क्योंकि यहाँ स्वार्थबाव नहीं है जो ऐसे परिवार के बनते हैं वो भविश्य में भी एक दो के समीप आते हैं यहां जितना समीप होंगे उतना वहां भी समीप होंगे सदा इस इश्वर ये परिवार की विशेशताओं को देखते हुए आगे बढ़ते चलो अच्छा, फिर बाबा ने कुमारियों से बात किया है सभी कुमारियां अपने को विश्व कल्यानकारी समझकर आगे बढ़ती रहती हो ये इस बृत्ती सदा समर्थ बनाती है कुमारी जीवन समर्थ जीवन है कुमारियां स्वयम समर्थ बनके औरों को समर्थ बनाने वाली है व्यार्थ को सदा के लिए विदाय देने वाली कुमारी जीवन के भाग्ये को स्मृत्य में रख कर आगे बढ़ते चलो ये भी संगम में बड़ा भाग्ये है जो कुमारी बनी और रही कुमारी अपने जीवन द्वारा औरों की जीवन बनाने वाली है बाप के साथ रहने वाली सदा स्वयम को शक्ती शाली अनुभव करके औरों को भी शक्ती शाली बनाने वाली सदा स्थ्रेस्ट एक बाप दुसरा न कोई ऐसे नशे में हर कदम आगे बढ़ाने वाली तो सब आईसी कुमारियां हो न? हर एक कुमारी में बाबा की आशा रहती है, है न, कि वो विश्व कल्यानकारी बनेगी, बनने के चांसिस बहुत ज़्यादा है, बने ना बने वो एक दुसरी बात है, परन्तु चांसिस है, क्योंकि बंदन मुकता है, चांसिस है, क्योंकि बंदन, ओफिशल बंदन नहीं है, बंदन हो सकता है, बंदन होता है, कईयों को माबाप का बंदन, कईयों को बेन भाईयों का बंदन, कोई का अडोस पडोस का बंदन, कोई को मन का बंदन, बंदन तो होता है, परन्तु बंदन मुकत होने के चांसिस है न, सब को चुड़ा के वो बंदन मुक्त हो सकती है, तो कोई कुछ कहेगा नहीं समाज संसार वाले पिर एक प्रश्न है, किस विशेश्टा अथवा गुण से सर्व के प्रिय बन सकते हो उत्तर है नियारे और प्यारे रहने का गुण एक है नियारे और प्यारे रहने का गुण वह निर संकल्प रहने की जो विशेषता है किसी बात में बात हो गई, फूल स्टॉप उसके बारे में सोचना नहीं है जो सोचता रहता है जिसको कोई बात होने से परिस्तित याने पर सोचने की bad habit है जिसको करा जाएगा वो react करेगा हमेशा क्योंकि याद रखता है तो react करता है बदला लेता है बदला लेना कोई बहुत बड़ी बात की बात नहीं है परन्तु किसी ने कुछ बोला तो फिर उसके साथ बात नहीं करेंगे ये भी बदला लेना हुआ उसके कार्य में सहयोगी नहीं बनेंगे तो बदला लेना हुआ है न तो इसलिए बाबा कहते है निरसंकल्प, न्यारा और प्यारा और निरसंकल्प इसी विशेशता से सर्वक के प्रिय बन सकते हैं प्यारे पन से सब के दिल का प्यार स्वत ही प्राप्त होता है इसी विशेशता से सफलता प्राप्त कर सकते हैं अच्छा, ओम शान्ति तो बड़ी अच्छी वाणी बाबा ने चलाई क्या कहा वाणी के सार में निश्य का प्रमान है नश्या और नश्य का प्रमान है खुशी, नश्य कितने प्रकार के हैं, चार प्रकार के, एक, दुसरा, तिसरा, और चौथा, याद तो रहे गया, फिर आगे क्या का बाबा ने? Homework उसके पर मनन, चिंतन, मन्थन चर्चा, डिस्कशन चर्चा वगेरे करना है उसका विस्तार निकालना है और विस्तार निकाल के एक-एक पॉइंट के उपर स्थित होने का पुर्शाद करना है तो नशा बना रहेगा अच्छा वर्दान सर्व समस्यों की विदाय का समारो मनाने वाले समाधान स्वरूप भव विदाय समारो समाप्ति समारो समस्यां का समाप्ति समारो बाबा केते हैं समाधान श्वरूप आत्माओं की माला तब तयार होंगी जब आप अपनी संपूर्ण स्थिती में स्थीत होंगे संपूर्ण स्थिती में समस्याएं बच्पन का खेल आनुबव होती है अर्थाच समाप्त हो जाती है जैसे ब्रह्मा बाब के सामने यदी कोई बच्चा समस्या लेकर आता था तो समस्या की बाते बोलने की हिम्मत भी नहीं होती थी कि इसको हम समस्या कहते हैं ये तो कुछ भी नहीं है बाबा के आगे जाके ऐसा अनुबव होता था ये तो कुछ भी नहीं है, इसमें क्या समस्या लेके जाएगा, बाबा इसने मुझे ऐसा ऐसा बोल दिया, फिर जब बाबा के पास जाएगा तो अचा बोला तो क्या हुआ, मैं ये लेके क्यों आया बाबा के पास, किसी ने बोला तो क्या हो गया, मुझे मेरा क्या बिगड़ तो बाबा के पास जाएगा तो समस्या अपने आप खतम हो जाती है ऐसे आप बच्चे भी समाधान स्वरुब बनो तो आदा कल्ब के लिए समस्याओं का विदाय समारोग हो जाएगा विश्व की समस्याओं का समाधान ही परिवर्तन है छोटी छोटी बात ये होती है पर वो जब समस्या के रूप में हम लेते हैं तो बहुत बड़ी हो जाती है बात बड़ी नहीं होती है पर हम उसको कैसे लेते हैं उसमें अंतर आ जाता है काई लोग जैसे करें राई को पहाड बना लेते हैं और काई फिर पहाड को राई कुछ नहीं कोई बात नहीं कोई बात नहीं क्या दिया फुल स्रप लगा दिया पहाड की राई बन गई पर क्यूं कहा ऐसे कहा क्या ऐसा तो नहीं कहना चाहिए न तो वो राई का पहाड बन जाएगा अच्छा, स्लोगन है जो सदा ज्ञान का सिमीरन करते हैं वे माया की आकरशन से बच जाते हैं जो सदा ज्ञान का सिमीरन करते हैं ज्ञान बुद्धी में चलता रहेगा तो माया की आकरशन से बच जाते हैं ओम शंति झाल झाल